मेरा नाम राहुल है। आज मैं आपको अपनी कहानी बताने वाला हूँ। मैं करीब दस साल से एक लड़की से प्यार करता हूँ। निधि को निधि मेरे घर के पड़ोस में ही रहती है। मुझे उससे पहली नज़र में प्यार हो गया था। वो मेरे उस समय का प्यार है जब मैं यह भी नहीं जानता था कि प्यार क्या होता है। मेरे कपड़े का बिजनेस है, काफ़ी अच्छा है। मेरी और कोई भी इच्छा नहीं है सिवाय निधि को अपनी ज़िंदगी में लाने की। हम दोनों अभी तो बहुत अच्छे दोस्त हैं। निधि मुझसे सारी बातें शेयर करती है। अभी तक मैंने उसे प्यार का इजहार नहीं किया है। निधि का एक सपना है कि उसे मुंबई जाकर एक एक्ट्रेस बनना है, फिल्में या टीवी में, इसलिए मैंने उसका सपना पूरा करने के लिए उसकी मदद की, उसके घर वालों को मनाया और उसे मुंबई भी में ही छोड़कर आया था। निधि के पापा उसके बचपन में ही चल बसे थे। उसकी मम्मी के साथ वो अपने मामा के यहाँ रहती है। निधि को उस समय बहुत शौक लगा था। कुछ दिनों तक वो बोल भी नहीं रही थी, मामा को पापा कह रही थी। उस समय से उसका परिवार निकल गया। जब मैं चाहता हूँ कि निधि अपना यह सपना पूरा करे, इसलिए मैं भी उसकी मदद कर रहा हूँ, लेकिन शायद उतना आसान भी नहीं था। निधि तीन सालों से मुंबई में है। मैं उनसे बात करना चाहता हूँ, कभी कभी मिल भी आता हूँ। मेरे दोस्त मुझे कहते हैं कि मैं निधि को प्रपोज कर दूँ। ऐसा बहुत बार उनके कहने पर एक रात मैंने निधि को फ़ोन किया। निधि को फ़ोन किया तो उसने वहाँ से कहा, राहुल कहाँ हो तुम? मैंने कहा, निधि मैं राहुल अभी घर पर हूँ। वो बोली, पर मुझे यहाँ एयरपोर्ट पर छोड़ दिया। मुझे कुछ समझ नहीं आया। मैंने बोला, निधि मैं राहुल। वो फिर बोली, हाँ बोलो। मैंने बोला कि मुझे तुम्हें कुछ कहना है। ऐसा कहकर मैंने I love you बोल दिया और मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। जब निधि ने भी I love you too Rahul बोला और बोली कि मैं आ रही हूँ सुबह तुम्हारे पास। सुबह वो भी आई और साथ में उसके माँ और मामा भी। शादी की बात करके मेरे मम्मी पापा मना मानेंगे या नहीं इसका मुझे पता नहीं था, लेकिन उनके जाने के बाद मम्मी बोली कि तीन दिन में शादी है। मैंने बोला, इतनी जल्दी? मम्मी का मुंह थोड़ा उतरा हुआ था तो बोली, यह सब तुम्हें पहले सोचना था, अब तो जल्दी करना पड़ेगा ना। मुझे घर वालों को रिएक्शन समझ नहीं आ रहा था, लेकिन मैं इस बात से ज़्यादा खुश भी नहीं था।
खुश था कि मेरी शादी निधि से हो रही है। जल्दी से, जल्दी में क्यों हो रही है, इसका मुझे पता नहीं था, लेकिन मैंने मना नहीं किया। शादी को अभी तीन महीने हुए थे। मुझे निधि की आँखों में अलग सा प्यार दिखाई दे रहा था। ऐसा मैंने पहले नहीं देखा था। हमारी शादी हो गई। शादी की पहली रात, सुहाग रात, मुझे यकीन ही नहीं हो रहा था कि यह सब सच है। निधि बिस्तर पर थी। मेरे कमरे का दरवाज़ा लगाते ही वो उठकर मेरे पास आई। निधि ने आकर मुझसे कहा, तुम्हें किसी ने कुछ बताया तो नहीं? मैंने कहा, क्या निधि? बोली, मैंने ही मना किया था कि तुम्हें नहीं बताएँ। मैं खुद तुम्हें आज मन बताना चाहती हूँ। और फिर उनसे जो बताया वो सुनकर मेरे सर पर आसमान गिर गया। वो बोली कि वो प्रेग्नेंट है और बच्चा मेरा है। और यह बोलते वक्त उसकी आँखों में आँसू थे। यह बोलकर वो मेरे गले लग गई, लेकिन यह कैसे हो सकता है? यह पहली बार था जब हम लोग गले लग रहे थे, तो यह बच्चा मेरा कैसा हो सकता था और निधि मुझसे झूठ क्यों बोल रही थी? उस रात को निधि मेरे कंधे पर सोई और न जाने क्या क्या बातें कर रही थी, पर मेरा तो बुरा हाल था। अब मुझे समझ नहीं आ रहा था कि शादी इतनी जल्दी में क्यों हो गई, क्योंकि निधि ने सभी को यह बताया कि यह बच्चा मेरा है, इसलिए घर वालों ने शादी के लिए इतनी जल्दी में हाँ कहा। मेरा प्यार निधि के लिए बहुत था। अब मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं बेवकूफ़ बन गया, पर निधि जब भी वह बोलती उसकी आँखों में सच्चाई ही रहती। बार बार यह भी कहती कि वो मुझसे बहुत प्यार करती है और वो खुशी भी बहुत है। मैंने यह सब दो महीने तक देखा। इस दौरान मेरे मन में ना जाने क्या क्या चल रहा था। फिर एक रात मैंने निधि को कहा कि निधि, यह सब क्या है, यह बच्चा किसका है? तो बोली, राहुल क्या मजाक कर रहे हो? मैंने बोला, निधि तुम मुझे सच बता दो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, यह बच्चा किसका है? मैं इस बच्चे को अपना लूँगा। वो रोने लगी, बोली, क्या बोल रहे हो तुम, मुझे ऐसा समझाते हो क्या, कहना क्या चाहते हो? यह तुम्हारा नहीं है। उस रात मेरे सब्र का बाँध टूट गया और मैंने निधि को घर से जाने को कह दिया। निधि उसी समय अपने घर रोते हुए चली गई। हमारे घरों में यह बात पता चल गई थी, निधि मेरे प्यार का फ़ायदा उठा रही थी। फिर एक दिन जब निधि अपने घर वालों के साथ डॉक्टर के पास गई, तब एक औरत पचपन साल की निधि का पता पूछने मेरी दुकान पर आई। मैंने बोला, वो उस, उसका घर है, पर अभी तो वो नहीं है। मैंने उनसे पूछा, आपको क्या काम है?
वो बोली, मैं निधि उस रात एयरपोर्ट से उस दुर्घटना के बाद अचानक चली गई। मैं पूछना चाहती थी कि वो ठीक तो है ना? मैंने पूछा, कैसी दुर्घटना? वो बोली, एक्सीडेंट में मेरे बेटे राहुल को। मैंने पूछा, राहुल? वो बोली, हाँ, मेरा बेटा राहुल और निधि एक दूसरे से प्यार करते थे, दोनों शादी करने वाले थे। निधि के साथ में और राहुल निधि के घर आ ही रहे थे कि रोड क्रॉस करते वक्त मुझे बचाने के लिए मेरा बेटा एक बड़ी बस के नीचे आकर चल बसा। एक्सीडेंट इतना भयानक था कि वो उसी समय चल बसा। निधि वहाँ से चली गई। मैं यह देखती आई कि वह ठीक है ना। अब मुझे सब समझ आ गया था। निधि जिससे प्यार करती थी उसका भी नाम राहुल था और उसकी आँखों के आगे वो चला गया। इस बात से उसको इतना सदमा लगा है कि वो इसे मानने को तैयार नहीं है। वो इस समय सदमे में है और मुझे ही राहुल मान रही है, जैसे बचपन में अपने मामा को पापा मान रही थी। इसलिए उसकी आँखों में सच्चाई दिखाई दे रही थी। मैंने भी ठीक उसी समय उसे फ़ोन किया था और प्रपोज़ किया था, इसलिए वह इस तरह से बात कर रही थी। उसकी आँखों में जो प्यार है वो इस राहुल के लिए, बल्कि उस राहुल के लिए है। मैंने उसे निधि से मिलने नहीं दिया और उन्हें कहा कि आप जाएँ, मैं उसका पति हूँ, मैं उसका ख्याल रख लूँगा। मैं नहीं चाहता था कि निधि को सब याद आ जाए। निधि घर जब घर आई तो मैंने उसके पास वापस गया। मैंने बोला, निधि सॉरी। वो रोने लगी, बोली, तुम्हें इस हालत में मुझे खुश रखना चाहिए और तुम मुझे रुला रहे हो। उसको रोता देख मुझे भी रोना आ गया। निधि की इस हालत पर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। निधि को मैं झूठा कह रहा था, लेकिन मुझे यह नहीं पता था कि वो सच को मान रही नहीं रही थी। मैंने निधि को मनाया और अपने साथ वापस ले आया। सब मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता था। मैं जानता हूँ वो मुझसे नहीं उस राहुल से प्यार करती थी, लेकिन मैं तो उसके उससे प्यार करता हूँ और अभी उसे इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकता। निधि भी मेरी है और उसका बच्चा भी। अब बस मैं चाहता हूँ निधि खुश रहे। आगे क्या करना है, कैसे उसे इससे बाहर निकालना होगा, यह सोचने का विषय है। पर मुझे विश्वास है मेरा प्यार निधि को कुछ नहीं होने देगा।
और अच्छे से ही रहेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी ये हमारी कहानी? अगर अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, अपनी राय ज़रूर दें। और हाँ, अच्छी एक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और नई नई अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए मेरी तरफ से आप लोगों को प्यार भरा धन्यवाद।